Good morning to all students. Today I am going to teach you the poem which is the first chapter of your English book Marigold. The name of the poem is A Happy Child. प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक पोएम पढ़ाने जा रही हूँ जो आपकी इंग्लिश बुक मैरीगोल्ड का पहला चैप्टर है। चलिए शुरू करते हैं। My house is red, a little house, a happy child am I. I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry. इस पोएम में आपको एक छोटी बच्ची दिखाई दे रही है जो झूला झूल रही है और बहुत खुश है। वह अपने घर और अपने बारे में बता रही है। वह लड़की कहती है कि मेरे घर का रंग लाल है और मेरा एक छोटा सा घर है। मैं एक बहुत खुश रहने वाली लड़की हूँ। मैं हमेशा हंसती रहती हूँ और पूरा दिन खेलती रहती हूँ और कभी भी रोती नहीं हूँ। I have a tree, a green green tree to shade me from the sun, and under it I often sit when all my play is done. मेरे घर के पास एक हरा भरा पेड़ है जो मुझे धूप से छाया देता है। मैं अक्सर इसके नीचे बैठती हूँ जब मेरे सारे खेल ख़त्म हो जाते हैं। इस पोएम में हमने इस लड़की की बात सुनी। अब इस पोएम में कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनका हम अर्थ जानेंगे, मीनिंग लिखेंगे। सबसे पहला वर्ड है लिटिल। लिटिल का अर्थ होता है छोटा और स्मॉल भी हम इसी को कहते हैं। Second word is happy. Happy means होता है खुश होना और ग्लैड का अर्थ भी खुश होना होता है। Third word is whole. Whole का अर्थ होता है पूरा। The third word is whole. Whole का अर्थ होता है पूरा और फुल, फुल का अर्थ भी पूरा ही होता है। Fourth word is shade. Shade का अर्थ होता है छाया और इसकी इसका मीनिंग है अब्सेंस ऑफ लाइट, मतलब जहाँ पर लाइट ना हो। Fifth word is hardly. Hardly का मीनिंग है टफली और इसका अर्थ होता है मुश्किल से।
अब हमारे नेक्स्ट टॉप टॉपिक हमारा है अपोजिट वर्ड। अपोजिट वर्ड हमने इसी चैप्टर से लिए हैं। अपोजिट का अर्थ होता है एकदम उल्टा अर्थ देने वाले शब्द। तो आइए देखते हैं। First word is little. Little का अर्थ होता है छोटा और इसका अपोजिट होता है बिग। बिग का अर्थ होता है बड़ा। नेक्स्ट is happy. Happy का अर्थ होता है खुश होना, इसका अपोजिट है सैड। सैड का अर्थ होता है दुखी होना। Third word is laugh. The meaning of laugh is हंसना और इसका अपोजिट होता है क्राई, रोना। Next word is day. Day का अर्थ होता है दिन और नाइट का अर्थ होता है रात। लॉन्ग का अर्थ होता है लंबा और शॉर्ट का अर्थ होता है छोटा। अंडर का अर्थ होता है नीचे, अबव का अर्थ होता है ऊपर। ऑफन का अर्थ होता है अक्सर और नेवर का अर्थ होता है कभी नहीं। तो ये थे हमारे अपोजिट वर्ड। इन्हें आपको याद करना है, इनकी स्पेलिंग याद करनी है और अपनी नोटबुक में लिखना है। अब हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। ये एक एक्सरसाइज है। Fill in the box with the right colour. इसमें क्वेश्चन के बाद एक बॉक्स दिया गया है, आपको उसमें राइट कलर फिल करना है। First question is what is the colour of the happy child house. जो चा-, हैप्पी चाइल्ड है उसके घर का रंग क्या है? तो उसके घर का रंग रेड है। Second question is what is the colour of the of your house. आपके घर का रंग क्या है? इसमें आपको अपने घर का रंग लिखना है इस बॉक्स में। Question number C is what is the colour of the tree. पेड़ का रंग क्या है? तो पेड़ का रंग ग्रीन होता है। Question number D is what is the colour of the sun. सूरज का रंग क्या है? तो सूरज का रंग येलो होता है। अब हमारा फोर्थ क्वेश्चन है जिसमें जानवरों के बच्चों के नाम लिखने हैं। Write the names of the babies of the following. First जो है वो है डॉग। डॉग के बेबी को हम पपी कहते हैं। कैट के बेबी को हम किटन कहते हैं। काव के बेबी को हम काफ कहते हैं। बटरफ्लाई के बेबी को कैटरपिलर कहते हैं। डक के बेबी को डकलिंग कहते हैं। लायन के बेबी को कब कहते हैं और कैंगरू के बेबी को जॉय कहते हैं। तो आज का, आज की वीडियो में हमारा इतना ही काम है। आप लोग इसे अपनी नोटबुक में लिखेंगे, याद करेंगे।